हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ स्टिचिंग एक्टिविटी में आयरन स्टैंड का कवर कैसे बनाते हैं ये शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये मेरा एक आयरन स्टैंड है जिस पे ये जो कवर चढ़ा हुआ था फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा डैमेज हो गया था। तो मैंने इसे दो जगह से, जैसे टाट में पहले पैबंद लगाते थे, मैंने इसमें पैबंद लगा के इसको ठीक कर लिया, बट ये कुछ अच्छा लुक नहीं दे रहा है। तो मैं सोच रही हूँ कि इसका कवर बना दिया जाए। तो चलिए मैं बनाती हूँ और आपके साथ शेयर भी करती हूँ। फ्रेंड्स, इसकी जो लंबाई है वो 48 इंची है, बट मैं इसको उनचास इंची लूँगी क्योंकि एक इंची स्टिचिंग में दब जाएगा। फ्रेंड्स फ्रेंड्स छत्तीस इंची लंबाई के बाद मैं इसे राउंड शेप में टर्न कर लूँगी। फ्रेंड्स, इसकी जो चौड़ाई है वो साइड से 19 इंची है। वैसे फ्रेंड्स, जिन लोगों को स्टिचिंग नहीं आती है उनको कटिंग करने में प्रॉब्लम होगी, तो उनके लिए एक इजी ट्रिक ये है कि वो कटिंग करने के लिए कपड़े को इसी के ऊपर फैला लें और इसी के साइज़ और शेप के अकॉर्डिंग कपड़े को कट कर लें, क्योंकि फ्रेंड इसमें बनाने के लिए कुछ है नहीं। आ, कपड़ा कट करके उसमें नाड़े के लिए जो नेफा बनाया जाता है वैसे ही एक नेफा स्टिच करना है और आयरन स्टैंड रेडी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके साइज़ के अकॉर्डिंग एक कपड़ा कट कर लिया है फ्रेंड्स। अब मैं इसमें नेफा लगाकर आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, मैंने इसमें ये नेफा स्टिच कर लिया है और स्टिच करने के बाद मैंने इसको चारों तरफ से फ्रेंड्स ऐसे करके ऐड भी कर दिया है। देखिए फ्रेंड्स, ये नेफे में मैंने नाड़ा डाल के इसको बांध दिया है फ्रेंड नीचे से, और अब ये कुछ ऐसा लुक दे रहा है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.